हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है कि हम एक मतलब नॉर्मल ये ड्राई हल्दी है, इसको हम मेडिकेटेड हल्दी में जो कि एक पाउडर की फॉर्म में है उसको हम कैसे बनाएं। मतलब इसको बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हल्दी को कि मिल्क में हम लेते हैं या किसी भी चीज़ में यूज़ कर रहे हैं, डायरेक्ट हल्दी को ले रहे हैं, तो हम किस तरीके से उसको मेडिकेटेड हल्दी बनाएं, तो आज का हमारा ये टॉपिक है। सबसे पहले ये ड्राई मतलब स्टेम, हल्दी का ये स्टेम होता है। सबसे पहले ये देखो कि हल्दी को इंग्लिश में टर्मरिक बोलते हैं। हल्दी का बायोलॉजिकल नेम करक्यूमा लोंगा या करक्यूमा डोमेस्टिका है। हल्दी एक अंडरग्राउंड स्टेम है, ये ज़मीन के अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ती है और बिल्कुल ज़मीन के अंदर तेज़ी से ये फैलती है। जैसे अंगूर की बेल भी इसी तरीके से फैलती है, वो ऊपर होती है। हल्दी की बेल जो है ज़मीन के अंदर बहुत तेज़ी से फैलती है, इसलिए घरों के बाहर हल्दी नहीं लगाते क्योंकि ये बिल्कुल नीचे मकानों के नीचे नीचे तक बहुत तेज़ी से हल्दी फैलती है। अंडरग्राउंड स्टेम इसका राइजोम है। मैंने इस हल्दी को 24 घंटे के लिए भिगोया हुआ है। ये 24 घंटे के लिए भीगी हुई है और भीगने के बाद अभी आप देख सकते हैं कि इसका जो स्टेम है, ये राइजोम बोलते हैं, कितना ये फूल गया है और ये बिल्कुल जो कि हार्ड थी अब ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। इसको मैंने थोड़ा क्रश किया है, तोड़ा हुआ है। अब इसको धूप में सुखाने के बाद, जब धूप में बहुत अच्छी तरीके से सुखाने के बाद मिक्सी में पीसकर हम एक ये पाउडर बना सकते हैं। ये एक प्योर हल्दी है, प्योर हल्दी का पाउडर है और इसमें हल्दी के अंदर एक सब्सटेंस होता है, एलिमेंट भी कह सकते हैं, सब्सटेंस भी कह सकते हैं, जिसको करक्यूमिन बोलते हैं। करक्यूमिन अब इसके अंदर बिल्कुल अपना एब्जॉर्बर एब्जॉर्बेबल फॉर्म में आ चुका है कि इजीली वो एब्जॉर्ब हो सकता है, उसको कोई भी टाइम एब्जॉर्ब होने में नहीं लगेगा क्योंकि वो पहले से ही फूल चुका है। हल्दी एक मतलब एक तरीके से इसके अंदर एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी है, एंटी इन्फेक्शियस, मौसम चेंज होता है, किसी किसी को बहुत जल्दी जल्दी इन्फेक्शन होता है, तो ये एंटी इन्फेक्शियस भी है। एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी का meaning anti bacterial, anti fungal, ये सब इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ हैं। बाकी इसके अंदर छोटे छोटे बहुत सारे एलिमेंट्स, कैल्शियम भी है, पोटेशियम भी है, इसके अंदर आयरन भी होता है, या बहुत से हम ये कह सकते हैं कि मैग्नीशियम, आयरन तो वेरी स्मॉल अमाउंट में होगा, विटामिन के भी हो सकता है, मैग्नीशियम है, जिंक है, कॉपर है, ये सब इसमें अच्छे अमाउंट में होते हैं। हल्दी के अगर मान लिया बहुत से लोग, सब लोगों को हल्दी के बारे में मालूम है, कोरोना पीरियड में सबने बहुत ज़्यादा हल्दी का दूध पिया था, पर ये एक प्योरीफाइड प्योरीफाइड मेडिकेटेड हल्दी टर्मरिक पाउडर बन चुका है। ओके, तो इसमें बहुत हल्दी को आप कितना यूज़ करते हैं, मान लिया बहुत से लोग हैं कि रात के समय दूध पी रहे हैं कि हल्दी को इतनी हल्दी डाल रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। अगर हम हल्दी का दूध का गिलास ले रहे हैं तो बिल्कुल वेरी स्मॉल अमाउंट में, लोग बाग कहते हैं चने के दाने के बराबर, बस इतना ही हमें लेना है, क्योंकि हमें तो इसके जो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी है करक्यूमिन, हमें तो उससे देखना है। तो कोई भी अगर मेडिसिन ली जाती है वो तो स्मॉल अमाउंट में ली जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर हम इसका यूज़ करेंगे तो ये कहाँ पर नुकसान देगी। सबसे ज़्यादा मेन इसका नुकसान होगा फूड के एब्जॉर्प्शन में, कि ज़रूरत से ज़्यादा जब इसको ले रहे हैं तो ये खुद आयरन के एब्जॉर्प्शन को रोक देगा। इंटेस्टाइन की जो विलाई होती हैं उसमें आयरन का जब एब्जॉर्प्शन है उसको रोक देगा, और जब आयरन का एब्जॉर्प्शन रोक देगा तो पर्सन्स कैसे हो जाएंगे, एनीमिक। उनमें आरबीसीज मैचुरेशन में आयरन हेल्प करता है। हीमोग्लोबिन का तो मेन ही कंपोनेंट आयरन होता है, हीमोग्लोबिन बनना बंद हो जाएगा जिससे आयरन की कमी हो जाएगी। बाकी जिनको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं किडनी में स्टोन्स हो जाते हैं। अगर इनको पहले से ही गॉल ब्लैडर के स्टोन्स हैं तब भी उनको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, ठीक है। बाकी ये सभी को मालूम है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉपर्टी है anti infectious, anti fungal, anti microbial, ये प्रॉपर्टी है। एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर है ही कि जो डेली के थोड़े बहुत जर्म्स जाते हैं बॉडी के अंदर खाने के थ्रू, वो सबको ये ठीक कर देता है। तो बहुत ज़्यादा डेली लेने की ज़रूरत नहीं है, पर लेते हैं तो लेना हमें किस में है, वेरी वेरी स्मॉल अमाउंट में। बाकी सबको इन चीज़ के बारे में मालूम है, पर ये एक अब प्योर मेडिकेटेड टर्मरिक पाउडर बन चुका है। Okay, thank you.